दिलासा देना, किसी को दिलासा देना। हम जो है इसके English meaning देखेंगे, फिर इसके similar words देखेंगे, फिर हम इसके examples देखेंगे ताकि हमें ये वर्ड बहुत अच्छे से याद हो जाए। चलते हैं फिर इसका meaning देखते हैं। इसका जो English meaning होता है वो होता है console। Console दिलासे देने को हम English में console कहते हैं। अब देखते हैं इसके similar words। जो इसके similar words होते हैं वो होते हैं बिकाम, सोफन, क्वाइटन। तो ये तीनों ही console की जगह यूज़ हो सकते हैं अगर आप चाहें तो। अगर आपको console याद नहीं आता है तो आप क्वाइटन, सोफन, बिकाम का यूज़ कर सकते हैं। तीनों का मतलब ही दिलासा देना या किसी को शांत कराना होता है। अब हम बात करते हैं इसके examples की। तो इसका जो पहला एग्जाम्पल है वो है, जब उसका पालतू कुत्ता मर गया तो कोई भी उसे दिलासा नहीं दे सका। Nothing could console him when his pet dog died. आपने देखा कि console का कैसे यूज़ किया गया इस सेंटेंस में। मुझे उम्मीद है कि ये सेंटेंस आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बात करते हैं अपने दूसरे सेंटेंस की। मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त को दिलासा देने की कोशिश की जब उसके पति की मृत्यु हो गई। I try to console my best friend when her husband died. तो यहाँ पर भी देखा आपने console कैसे यूज़ किया गया है, किसी को दिलासा देने के लिए यूज़ किया गया है। मुझे उम्मीद है कि दिलासा देना मतलब console ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।